हमने देखा कि मौर्य साम्राज्य के समाप्त होने के बाद कई देशी स्थानीय राज्य जो होते हैं वो अस्तित्व में आते हैं। देशी राजवंशों में हमने देखा था कि मध्य भारत वाला एरिया जिस पर शुंग और कण्वों का शासन था, इसके अलावे हम लोगों ने दक्षिण में सातवाहन वंश जो देशी राज्य था इसके बारे में भी पढ़ लिया है, और इसके अलावे कलिंग के चेदी वंश के बारे में भी हम लोगों ने पढ़ लिया कि खारवेल के बारे में पढ़ा, उनके हाथी गुफा अभिलेख के बारे में भी हम लोगों ने जानकारी हासिल की। आज हम लोग विदेशी राजवंश, विदेशी वंश की बात करने जा रहे हैं। विदेशी वंश, विदेशी राजवंश जो होता है वो मौर्योत्तर काल में कौन से विदेशी काल से हुए, उससे पहले का क्या इतिहास रहा है, इस सारी बातों को हम लोग एक जगह इकट्ठे अब बहुत ही आसान वे में, बहुत ही क्लियर कट में हम लोग देखने जा रहे हैं, ताकि कोई भी डाउट जो होता है वो रह न पाए, जिसके कारण हमारा कॉन्सेप्ट जो होता है बहुत बेहतर बिल्डिंग होने वाला है। तो बने रहिए हमारे साथ। चलिए शुरू करते हैं विदेशी राजवंश के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं इस मैप के बारे में। मैप मैंने बताया है कि भारत का पश्चिम वाला हिस्सा से जो होता है वह विदेशी जो आक्रांता होते हैं, विदेशी राजवंश जो होते हैं वे स्थापित होते हैं। कारण इसका साफ क्लियर है कि भारत जो है तीन ओर से लगभग अभेद अभेद है, सीमाओं की दृष्टि से काफ़ी सुरक्षित है। एक पश्चिम वाला एरिया जो होता है वह जो होता है वह अभेद नहीं है और चिंताजनक स्थिति को दर्शाता है, जिसके कारण यहीं से विदेशी राजवंश जो होते हैं भारत में एंटर करते हैं और भारत में प्रवेश करके यहाँ के साम्राज्यों पर अपना राज्य आधिपत्य स्थापित करते हैं। इधर जो होता है उत्तर में हम देख रहे हैं कि इधर से हिमालय पर्वतमाला की लंबी श्रृंखला जो होती है इसे पार करके कोई भी विदेशी आक्रांता जो होता है आने की कोशिश नहीं करेगा। और पूरब और पश्चिम की बात की जाए तो यहाँ पे समुद्र और दक्षिण में भी समुद्र भारी जलराशि होने के कारण यहाँ से भी लगभग असंभव ही है। इसीलिए भारत में जितने भी आक्रांता आए हैं विदेशी, वे भारत के पश्चिम वाले हिस्सा से आए, यहाँ से आए हैं। ये जो पाकिस्तान वाले एरिया से काबुल से होते हुए मध्य एशिया वाले लोग जो होते हैं, मध्य एशिया से भारत का पश्चिमोत्तर हिस्सा जो है वो काफ़ी जुड़ाव रखता है, इसलिए यहाँ से कोई भी आ जा सकता था। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि सबसे पहले अगर मौर्य पूर्व काल के अगर मौर्यों से अगर पूर्व चला जाए तो वहाँ पे देखते हैं कि मध्य एशिया में ईरान जो था, सबसे पहला ईरान का आक्रमण भारत पर होता है, इसके बाद यूनान का होता है। मैंने एक छोटा सा चार्ट लगा दिया समझने के लिए। हम मौर्योत्तर काल पढ़ रहे हैं, लेकिन अगर पूरे इतिहास को क्लियर समझें तो मौर्यों से भी पहले यहाँ पर ईरान का आक्रमण हो चुका था। उसके बाद मौर्योत्तर काल में यूनानी आक्रमण होता है और यह यूनान आक्रमण पहले भी हो चुका है मौर्य काल में भी। उसके बाद शक, फिर पहलव और फिर कुषाण आते हैं। तो ये हमारा पढ़ने का जो होगा यह सिस्टम होगा, एक सिलसिलेवार जो होगा, एक के बाद एक पढ़ेंगे। तो सबसे पहले ईरानी आक्रमण को हम देखेंगे और ईरानी राजवंश को देखेंगे तो हम समझेंगे कि यह मौर्यों के पूर्व की काल की घटना है। ईरान के एक हकमनी वंश है। ईरान के हकमनी वंश का संस्थापक जो था ईरान में वो साइरस द्वितीय था। साइरस द्वितीय को कुरुस भी कहा जाता था। वह उसने साढ़े पाँच सौ ईसा पूर्व में भारत पर आक्रमण करने का असफल प्रयास करता है। हालांकि वह अपने इस अभियान में सफल नहीं हो पाता है। इसके बाद इसका उत्तराधिकारी derious pratham होता है। derious pratham को इतिहास में Dara pratham के नाम से भी जाना जाता है, जिसने कंबोज, पश्चिमी कांधार और सिंध क्षेत्र पर अधिकार कर लेता है और यह घटना 516 ईसा पूर्व की है। तो हम देखते हैं कि साइरस द्वितीय जो होता है ईरान का शासक, संस्थापक हकमनी वंश का, वह तो प्रयास करता है, हालांकि वह सफल नहीं हो पाता है, लेकिन इसी का उत्तराधिकारी साइरस डेरिय-, derious pratham, जिसे Dara pratham कहा जाता है, इसने भारत के पश्चिमोत्तर हिस्सा के कुछ एरिया को अपने कब्जे में ले लेता है और यह एरिया जो कब्जे में लेता है वह ईरान का बीसवां प्रांत बनाया जाता है। इस प्रकार यह जो क्षेत्र है यह ईरान में सम्मिलित कर लिया जाता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि भारत पर सर्वप्रथम ईरान का आक्रमण होता है और यह मौर्य पूर्व की काल की घटना है। तो इस बात को हम लोग ध्यान में रहेंगे, रखेंगे। अब अगर कहा जाए कि ईरान का आक्रमण का भारत पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो ईरानी आक्रमण का भारत पर प्रभाव पड़ेगा। किसी भी विदेशी अगर आक्रमण होता है अगर वो, तो उसका कुछ न कुछ प्रभाव हमारे यहाँ जरूर पड़ेगा। तो हम यह देखते हैं कि ईरान जो होता है अगर इसका आक्रमण होता है तो यहाँ पर उसका बहुत सारा प्रभाव पड़ता है। जैसे एक हम देखें तो ईरान के, ईरान की संस्कृति जो होती है उससे भारत की संस्कृति का मेलजोल होता है और एक नई संस्कृति का उद्भव होता है। इसके अलावा भारत के व्यापार में भी वृद्धि होगी। हम जानते हैं कि अगर किसी भी देश में बाहरी लोग आते हैं तो दोनों देशों के बीच एक संबंध बन जाता है। तो ईरान का भारत के लोगों के साथ व्यापार के साथ साथ आवागमन का भी और धार्मिक आवागमन भी शुरू हो जाता है। इसके अलावा लिपि का भी स्थानांतरण देखने को मिलता है। जैसे अगर बात करें खरोष्टी लिपि का, तो खरोष्टी लिपि जो भारत में, आ, भारत के पश्चिम वाले भागों में देखी जाती है, इस पर ईरान का सीधा प्रभाव है। और यह आरमाइक लिपि जो होता है ईरान की लिपि है, वह और भारत की लिपि दोनों मिला के खरोष्टी लिपि का निर्माण होता है। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि भारत की संस्कृति में आ, भारत, अ, ईरानी संस्कृति का मिला जुला रूप देखने को मिलता है। इसके अलावा हम बहुत सारे, आ, बिल्डिंग वगैरह कला स्तूप, कला, कला के बारे में देखेंगे आगे कि ईरान का सीधा सा प्रभाव भारत पे पड़ता है। तो इस प्रकार मिला जुला रूप पड़ता है। ईरानी राजवंश के बाद हम लोग यूनानी राजवंश को देखेंगे। ईरानी आक्रमण के बाद भारत पर सिकंदर का आक्रमण 326 ईसा पूर्व के करीब होता है। और सिकंदर जो होता है, अगर सिकंदर के बारे में जान ले तो सिकंदर जो होता है सभी को पता है सिकंदर कौन था। यह यूनान के राज्य मकदूनिया या मैसेडोनिया का स्थानीय शासक फिलिप द्वितीय का लड़का था। फिलिप द्वितीय जो था वह किसी षड्यंत्र में मारा जाता है और सिकंदर के हाथ में मैसेडोनिया का शासन चला आता है और उस समय उसकी उम्र मात्र 20 वर्ष की होती है और यह घटना लगभग तीन सौ उनतीस ईसा पूर्व की होती है। अगर सिकंदर की बात की जाए तो सिकंदर का, सिकंदर जैसा महान व्यक्तित्व है, उसका गुरु भी उतना ही महान है। इसके गुरु जो थे वो अरस्तु थे, महान दार्शनिक अरस्तु थे। अरस्तु की शिक्षाओं का प्रेरणा कहे या जो भी कहे, सिकंदर जो था वो बहुत ही महत्वाकांक्षी था और उनके आशीर्वाद से वह विश्व विजेता का सपना देख रहा था। उन्हीं के आशीर्वाद से वह विश्व को जीतने का जो प्लानिंग बनाया था वो आगे बढ़ा और भारत पर उसका आक्रमण होता है। तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व पर भारत पर आक्रमण करने के उद्देश्य से वह हिंदू कुश को पार करता है। हिंदू कुश पर्वत, हिंदू कुश पर्वत जो होता है लगभग यहाँ पर होता है। मध्य एशिया से अगर भारत में एंटर करना है आपको तो हिंदू कुश को पार कर, पार करना है और इसके लिए आपको खैबर दर्रा के रास्ते से पार करना होगा। तो इस प्रकार हिंदू कुश को पार करते हुए खैबर, हिंदू कुश पर्वत को खैबर दर्रा से पार करते हुए आगे बढ़ता है और जब वह और जब वह पाकिस्तान के तक्षशिला के समीप आता है, जब वह तक्षशिला में आता है तो तक्षशिला में जो होता है उसका सामना पहली बार वहाँ के शासक आम्भी से होता है, परंतु आम्भी जो है वो कमजोर निकलता है और आम्भी जो होता है वह सिकंदर की सेना के सामने आत्मसमर्पण कर देता है, वह घुटने टेक देता है और वह उसके विजयी रथ को आगे रोक नहीं पाता है और बल्कि उसका सहायता करने का ही आश्वासन देता है। तो यहाँ तक सिकंदर को जो है किसी भी प्रकार का सामना नहीं करना पड़ता है। इसके बाद वह आगे जो होता है बढ़ता है और वह पंजाब जाता है और पंजाब में वह सिंधु नदी को पार करता हुआ चिनाब नदी और झेलम नदी, चिनाब नदी के पास जाता है। बाद उसका सामना पंजाब के स्थानीय शासक पोरस से होता है, जिसे पुरु के नाम से भी जाना जाता है। और पोरस जो है वह वह इस युद्ध में पराजित हो जाता है, जिसे झेलम का युद्ध या हाइडेस्पिस का युद्ध कहा जाता है। परंतु पोरस के साहस से बड़ा प्रभावित होता है और उसका राज्य जो होता है वह उसे वापस कर देता है। इसके बाद सिकंदर ब्यास नदी के किनारे पहुंचता है और उसे पार करने की योजना बनाता है। हालांकि यहाँ पहुंचने के बाद उसके सैनिक जो होते हैं वे साफ इनकार कर देते हैं कि वो ब्यास नदी को पार करके भारत के पूरब वाले हिस्से अर्थात मगध क्षेत्र पर आक्रमण करेगा। ऐसा उसका प्लान जो होता है यहाँ पे धराशायी हो जाता है। इसके बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, कारण हो जाते हैं। इस कारण की अगर हम बात करें तो पहला ये, ये तो पहला तो यह था कि उसके सैनिक जो होते हैं लगातार कई महीनों से लड़ रहे थे, वे थक चुके थे और वे घर वापस जाना चाहते थे। इसके अलावा भी उस समय मगध के, मगध पर नंद वंश का शासन चल रहा था और घनानंद जो था वो काफ़ी अत्याचारी और उसका साम्राज्य जो था काफ़ी विशाल था और उसके पास सेनाएं जो थी वो काफ़ी समृद्ध सेनाएं उसके पास थी। इस, इस कारण भी ये इसके सैनिक जो होते हैं इस बात से लेकर भयभीत थे और उन्हें ये बात की चिंता थी कि अगर पुरुष पोरस जो था अगर छोटा सा राजा हमें इतना कड़ी टक्कर दे सकता है तो फिर मगध जो होता है, मगध सम्राट हमें कितनी कड़ी टक्कर दे सकता है, कहीं हम हार न जाए, हम अपनी जान गंवा ना दे। इसलिए सिकंदर के सैनिक जो होते हैं वे हार मान लेते हैं। इस प्रकार सिकंदर जो होता है विश्व विजेता अपना रथ वहीं पे, वो अपना हथियार वहीं पे लाद देता है और वापस जाने का प्लान बना लेता है। और इस प्रकार वह भारत में मात्र 19 माह तक रहता है और स्थल मार्ग से वह अपनी सेना को दो भागों में बांट देता है और स्थल मार्ग से वह खुद निकल जाता है। और जबकि जल मार्ग से नौसेना को, जिसका सेनापति जो था निर्याकस था, वो उससे चला जाता है। और यहाँ की विजित भारतीय विजित राज्य को वो सेनापति सेल्यूकस के हवाले कर कर वह भारत से वापस चला जाता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि सिकंदर जो था उसका विजयी रथ जो था वह भारत के ब्यास नदी के किनारे आकर रुक जाता है। कारण जो भी हो, लेकिन वह इसे पार नहीं कर पाता है और उसको विश्व विजेता बनने का जो सपना था वह स्वप्न अधूरा रह जाता है। इसके बाद हम देखेंगे कि भारत के भारत के विजित राज्य जो थे सेल्यूकस के हाथों में आ जाता है और सेल्यूकस जो होता है काफ़ी संघर्षों के बाद इसका इसके उत्तराधिकारी एंटियोकस प्रथम जो होता है वह साम्राज्य को किसी भी तरह अक्षुण्ण बनाए रखता है। परंतु एंटियोकस द्वितीय के समय अनेक प्रांत जो होते हैं वे स्वतंत्र हो जाते हैं। उस समय तक इसका राज्य जो होता है कमजोर हो जाता है, उनका सुदृढ़ जो होता है वह कमजोर हो जाता है। हम यहाँ तक देखेंगे कि सेल्यूकस को चंद्रगुप्त मौर्य ने हरा दिया था और इस प्रकार उसके विजित प्रदेशों पर बहुत सारा अधिकार भी वह कर लिया था। इसी एंटियोकस द्वितीय के समय अनेक प्रांत जब स्वतंत्र हो रहे थे तो उसी में बैक्टीरिया का बैक्टीरिया के विद्रोह का नेतृत्व जो है वो डियोडोटस प्रथम कर रहा था, जबकि डियोडोटस प्रथम किया और उसने बैक्टीरिया पर बैक्टीरिया को एक अलग स्वतंत्र राज्य बना लेता है और ये इस पर शासन करने वाले लोग जो ही होते हैं वही हिंद यूनानी कहलाते हैं। और यहाँ से जो आक्रमण होता है वही हिंद यूनानी का हिंद यूनानियों का प्रथम आक्रमण माना जाता है। अगर अन्य राज्य की बात की जाए डियोडोरस के पास तो डियोडोरस द्वितीय होता है, यूथीडेमस होता है, डेमेट्रियस होता है, मिनांडर, यूक्रेटाइटस, यूक्रेटाइटस, टाइडस, एंटीऑलिडस, एंटीआल्किडस तथा हमिक्स होते हैं। और यहाँ पे डेमेट्रियस जो आप देख रहे हैं इसी बैक्ट्रिया राज्य का शासक डेमेट्रियस होता है और इसने भारत पर पहला आक्रमण करता है और अफगानिस्तान, पंजाब और सिंध को जीत लेता है और इसे ही पहला हिंद यूनानी शासक कहा जाता है जिसने मौर्योत्तर काल में भारत, पश्चिमोत्तर भारत पर आक्रमण करता है और उसके कुछ क्षेत्रों को अपने अधिकार क्षेत्र में ले आता है। तो डेमेट्रियस वह पहला शासक था, पहला हिंद यूनानी शासक था जो भारत पर पहला आक्रमण करता है और अफगानिस्तान, पंजाब और सिंध वाले एरिया को जीत लेता है।
इसी वंश का सबसे महान शासक मिनांडर होता है और हिंद यूनानी शासकों में यह सबसे विख्यात शासक था। इसकी राजधानी जो थी वो साकल थी। आज के पंजाब के सियालकोट जो जगह होता है वो उसकी राजधानी थी। और मिनांडर जो है एक इंटरेस्टिंग व्यक्तित्व है। यह जो है हिंद यूनानी यूनानी शासक, हिंद यूनानी शासक होने के बावजूद यह बौद्ध धर्म ग्रहण कर लेता है। इसलिए मिनांडर जो होता है बौद्ध ग्रंथों में इसका बराबर बौद्ध ग्रंथों में इसका उल्लेख प्राप्त हो जाता है। मिनांडर जो होता है एक बौद्ध भिक्षु नागसेन से बात करता है और उसकी बातों से प्रभावित होकर यह जो होता है इस धर्म को अपना लेता है। तो नागसेन और मिनांडर के प्रश्न जो होते हैं वे मिलिंद पन्हो नामक पुस्तक में जो होते हैं वे संग्रहित है और इसकी रचना जो होती है वही नागसेन या जिसे नागार्जुन भी कहा जाता है उसने इसकी रचना की थी। हिंद यूनानी शासकों ने ही सर्वप्रथम हिंद यूनानी शासक जो होते हैं वे उनके नाम एक उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल है, जैसे कि इसने पहली बार सोने के सिक्के जारी किए थे भारत में। इसके पहले क्या थे कि तांबे का, चांदी का, पोटीन का, शीशे के सिक्के भारतवर्ष में जारी किए गए थे और चल रहे थे, लेकिन पहली बार कोई वंश था जिसने सोने के सिक्के जारी किए और ईरान का भारतीय भारतीय क्षेत्र को विजित करने का जो प्रभाव पड़ता है, उसकी संस्कृति में जो परिवर्तन होता है, उसी तरह ही यूनानी शासकों का भी भारतीय क्षेत्र में बसने और एक जगह रहने से उनके भारत और यूनानियों के बीच एक संबंध विकसित हो जाता है और एक नई संस्कृति का विकास होता है। और यहाँ पे हम देखेंगे कि इनके कला के क्षेत्र में एक नया कला, गंधार कला का विकास होता है, जिस पर यूनानी, हिंद यूनानी शासकों और भारतीय कला का मिश्रित रूप देखा जा सकता है। यहाँ पे हम देखेंगे कि यूनानी जो थे वहाँ पे हेलेनिस्टिक आर्ट चलता था भारत के पश्चिमोत्तर हिस्सा वाले में, ये जो होता है इसमें गंधार कला में ये देखने को मिल जाती है। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि हिंद यूनानी शासक जो होते हैं वे भारत पर किस प्रकार राज्य करते हैं और किस प्रकार आक्रमण करते हैं। इसके बाद हम लोग शक शक को देखेंगे जिसे सिथियन भी कहा जाता है, और उसके बाद हम फिर पहलव जिसे पार्थियन कहा जाता है इन्हें देखेंगे। उसके बाद लास्ट में हम कुषाणों को देखेंगे और इस प्रकार हम विदेशी राजवंशों को समाप्त करते हुए आगे बढ़ेंगे।